So hey guys welcome back और आज हम दोबारा से कंटिन्यू कर रहे हैं ranch simulator and finally guys ये हमारा RANCH SIMULATOR को होने वाला है एपिसोड नंबर 22। तो जैसे कि आप सभी ने हमारे पिछले एपिसोड्स में देखा होगा कि हम अपने के लिए एक काफ़ी ज़्यादा बड़ा ट्रेलर बाय किया था एंड हम लोग काफ़ी ज़्यादा सामान ऑलरेडी लेके आए थे, क्योंकि गाइस हमें एक नया अपने के लिए FARM HOUSE चाहिए, क्योंकि जो पिछला हमारा FARM HOUSE था, आई I mean mean, छोटा सा घर था, उसमें इतना स्पेस नहीं है कि हम लोग अपने के लिए कुछ भी कुक कर सकें। एंड जितना भी स्पेस था वो सारा का सारा एक मिनट में भर जा रहा था। तो मैंने डिसाइड करा क्यों ना हमें अपना ये जो घर था उसे अपग्रेड करना तो बनता ही है। वैसे काफी ज्यादा भाई लोग ये भी बोल रहे थे कि भाई अपना पिग का जो बार्न हाउस है उसे काफी ज्यादा बड़ा बनाओ। तो ऑलरेडी गाइस ये लोकेशन मैंने चूज की हुई है अपने बार्न हाउस बनाने के लिए, जो कि काफी ज्यादा बड़ा है। तो आप लोग देख सकते हो गाइस ये काफी ज्यादा लंबा बार्न हाउस है। एंड uh, इसको बनाने के लिए मेरे को काफी ज्यादा वुडन के फ्लैंक्स चाहिए। तो मेरा प्लान है कि जितने भी हमारे पास अभी पिक्स काफी ज्यादा है उन पिक्स को मैं सेल आउट कर दूंगा एंड उनसे जितना भी पैसा मिलेगा, और नेक्स्ट वीडियो में जो है ना हम इसके लिए वुडन के फ्लैंक्स बाय करके लाएंगे हार्डवेयर स्टोर में। एंड अभी जो है सबसे पहले तो मेरे को याला अपने के लिए FARM HOUSE को बनाना होगा। सबसे पहले देखते हैं कि इसमें हमें क्या-क्या जरूरत है। तो लगभग 28 वुडन के फ्लैंक्स चाहिए, जो कि मेरे पास ऑलरेडी है। वैसे मैं काफी ज्यादा वुडन के फ्लैंक्स लेके आया था और एक भाई मेरे से बोल रहे थे कि काफी लंबे टाइम से कि भाई वुडन की रैक बनाओ जिसमें तुम काफी ज्यादा वुडन के प्लैंक्स रख सकते हो। तो अभी जो है ना गाइस हम लोग फटाफट से वुडन के रैक बनाते हैं एंड जितनी भी हमारे पास वुड है ना वो हम उसमें डाल देंगे। ओके इधर किधर होना चाहिए था। सो ओके गाइस ये रहा लॉग रैक। तो मैं इसको यहां पे हम लोग बना लेते हैं। कितने बनाए? अरे ये यहां पे क्यों प्लेस नहीं हो रहा है? ओके सो लगता है यहाँ पे एक फ्लैट स्पेस नहीं है। तो हम लोग ऐसे करते हैं ना, एक यहाँ पे बना लेते हैं। ओके यहाँ पे देखो प्लेस नहीं हो रहा है, और एक यहाँ पे बनाएंगे। एंड यहाँ पे जो है ना इसमें हम वुडन के लॉक्स भी रख के देखेंगे। आ, देखते हैं गाइस काम बनता है कि नहीं बनता। ओके अभी इसमें काफी ज्यादा वुडन के फ्लैंक्स चाहिए। ओके मुझे लगता है इसके अंदर जो वुडन के लॉक्स है ना आ, वो आएंगे। लेट्स सी गाइस देखते हैं। हाँ ओके अब मैं समझा। तो मैं ऐसे ही करूंगा, जो हम लोग अब मशीन्स लेके आए ना इनको यहाँ पे नहीं आ, वहां पे बनाएंगे जहां पे हमने मशीन्स रखी हुई है। तो मैं ऐसे करता हूँ ना, इसको यहाँ पे से तोड़ता हूँ एंड इसे भी तोड़ता हूँ। तो ठीक है गाइज। ओके अभी इसके अंदर सामान है तो इसको मैं नहीं तोड़ पाऊंगा, इसको निकालो फटाफट से बाहर। तो इसको अभी हम लोग बनाते हैं अभी। सो, इसको तोड़ना पड़ेगा। चलो गाइस सबसे पहले तो हम लोग अपना जो ये FARM HOUSE है उसे कंप्लीट करते हैं। इसके लिए मेरे को काफी ज्यादा वुड चाहिए, तो मैं ऐसे करता हूँ ना, एक एक करके हम लोग वुड लगा लेंगे इसमें। तो ओके गाइस हमने एक स्टैक तो पूरा लगा दिया है, अभी और लगाना है।
सो, अब यहाँ पे से हम लोग आगे से इसका कंप्लीट करते हैं काम। तो ये हम लोग यहाँ पे लगाते हैं। एंड आई होप यहाँ पे से जा पाऊंगा मैं। ऐसे करते हैं नीचे से घुस के निकल जाते हैं। तो अब इतना घूमना क्या है, क्यों ना यहाँ पे से हम लोग इजीली जा सकते हैं ना। भाई नीचे का तो एरिया हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया है, बस अभी जो है ना ऊपर का एरिया बचा हुआ है। ऊपर के एरिया को किस तरीके से कंप्लीट करना है आ, वो मुझे समझ में नहीं आ रहा है। लगता है मुझे कंक्रीट डालना होगा अभी। ओके सो फटाफट से हम लोग कंक्रीट उठाते हैं एंड कंक्रीट डालते हैं। लगता है इतने में से तो काम बन जाएगा। ओके एक दो बैग्स हमारे पास एक्स्ट्रा है। सो कंक्रीट तो आ चुका है, मेटल देखते हैं मेटल कितना है अपने में। भाई हमारी फाउंडेशन तो लगभग बन के रेडी हो चुकी है एंड आप लोग देख सकते हो अभी हमारा घर जो है वो लगभग बन के 50% रेडी हुआ है। एंड फटाफट से अंदर चलते हैं। आई थिंक यहाँ पे से मैं इसको ऑपरेट कर पाऊंगा। हम्म अब लगता तो है ऑपरेट कर लेंगे। ओके गाइस, सो अपना काम तो यहाँ पे लगभग काफी ज्यादा है अभी भी। ओके गाइस, फाइनली हमारा घर जो है वो बन के रेडी हो चुका है। सबसे पहले तो यहाँ पे का किचन देखते हैं। अरे गाइस यहाँ पे किचन में हमारे पास काफी अच्छा स्पेस है एंड स्टोर रूम, हाँ थोड़ा सा ज्यादा स्पेस है। एंड पिछले वाले स्टोर रूम पे देखते हैं कितना स्पेस था। रैक जो थी वो एक ही थी इसमें, इसमें ज्यादा एक दो तीन, आ, चलो उसमें चल के देखते हैं उसमें कितना था। एंड यहाँ पे और भी स्टोर रूम है, और स्टोर रूम तो गाइस मेरे को यहाँ पे दिख नहीं रहा है। एंड ऊपर जाने का रास्ता, ओके ये तो डबल बेडरूम है जो कि काफी ज्यादा बढ़िया है। बस इतना ही है इस रूम पे। तो ठीक है गाइस, अभी मैं फटाफट से यहाँ पे सब बाहर निकलता हूँ। और जो मेरे पास छोटी छोटी मशीन्स थी ना, आज मुझे वो सेल आउट करके आनी है। एंड सबसे पहले तो ये जो वुडन के लॉक्स है, ये फ्लैंक्स है, उन्हें मैं यहाँ पे रखता हूँ। ठीक है, सारी निकाल देते हैं। आ, ये ट्रैक्टर जो मैं लेके आया था ना, उसका भी हमें यूज करना है अभी। ये किस काम पे आता है ये मुझे पता नहीं है, पर मैं लेके आया था। मे बी ये घास काटने के काम आएगा। ये वुडन के फ्लैंक्स जो है ना गाइज, अभी काफी ज्यादा काम आने वाले अपने। टेबल्स वगैरह लगाना है मेरे को अपने घर के अंदर। उसके ऊपर मशीन्स रखेंगे ना, जो अपनी ऑटोमेटिक मशीन्स लेके आएंगे, आ, वो लगाएंगे। लगता है ये जो घास है ना, उसे काटने के यूज में आएगा ये ट्रैक्टर जो है अपना। चलो गाइस फटाफट से हम इस ट्रैक्टर को जो है ना नीचे उतारते हैं। भाई काफी ज्यादा छोटा ही है।
चलो लेट्स सी गाइस, देखते हैं किस काम पे आएगा ये। भाई किस काम पे आएगा ये ट्रैक्टर? ये छोटा ट्रैक्टर किस काम का है? आ, मुझे समझ में नहीं आ रहा है गाइस, ये छोटा ट्रैक्टर किस काम का है। मैं तो समझे ये ग्रास वगैरह कट करने के लिए आएगा। चलो छोड़ो गाइस, अभी इसको छोड़ते हैं। मैं फटाफट से जो है ना अपना पिकअप लेके आता हूँ एंड जितने भी हमारे पास मशीन्स थी जो कि हमारे कुछ भी काम की नहीं है वो सेल आउट कर लेंगे। अभी हम लोग फटाफट से चलते हैं हार्डवेयर स्टोर, वहां से लेके आएंगे ऑटोमेटिक मशीन्स। एंड अब जितना भी मैं काम करूंगा ना वो दोनों घर में करने वाला हूं। तो हम लोग दो दो मशीन्स लेके आएंगे, आ, दो तो ग्राइंडिंग मशीन लेके आएंगे एंड दो कौन सी मशीन थी वो सोसेस बनाने वाली। Let's go, अभी हम लोग फटाफट से चलते हैं। क्या बोलते हैं गाइस, हम लोग हॉर्स में भी इन्वेस्ट करें नेक्स्ट वीडियो में, पर अभी हमें हॉर्स के लिए काफी ज्यादा पैसा चाहिए क्योंकि वहां पे बोली लगती है जो कि हमें लगता है काफी ज्यादा ऊपर जाएगी। ओके सो फाइनली गाइस हम लोग ऊपर पहुंच चुके हैं एंड आप लोग देख सकते हो वो ट्रेलर यार अभी भी ऊपर ही है। उसे किस तरीके से निकालना है नीचे वो मुझे नहीं पता। जब जरूरत होगी हम लोग दूसरा ट्रेलर तब बाय कर लेंगे। वैसे ऊपर जाने का रास्ता होता तो डेफिनेटली मैं ऊपर से निकाल ही देता। ओके यार मैंने वो मशीन्स तो उठाई नहीं, चलो कोई नहीं, वो अपने काम आ ही जाएगा। तो ओके गाइस देखो ये रहा इलेक्ट्रिक मीट ग्राइंडर, मेरे पास लगभग 8000 यूएस डॉलर है, तो मैं ये दो बाय कर लूंगा, ठीक है। एंड दो इलेक्ट्रिक सॉसेज, सो ये दो बाय करते हैं। एंड अभी जो है ना गाइस हमें एक चीज समझ में नहीं आ रहा है, ये मोल्डेड चीज किस तरीके से बनाते हैं। तो उसके लिए मैं जाऊंगा सीधा किधर, अपना जनरल स्टोर, एंड वहां पे देखेंगे कुछ हमें मोल्डेड चीज वगैरह बनाने का सामान वगैरह मिलेगा तो वो भी बाय करते हुए चलेंगे। एंड अभी जो है ना गाइस हम लोग मोल्डेड चीज बना के देखेंगे कि कैसा बनता है, क्योंकि अभी रिक्वायरमेंट जो है ना मीट बॉल्स की है एंड मोल्डेड चीज की है, ठीक है। अरे यार ये तो अंदर बैठ गया मैं। चलो लेट्स गो, इसको ओपन करते हैं एंड सारा सामान हम यहाँ पे रख देंगे। एंड जब हम तीसरा FARM HOUSE बनाएंगे ना गाइज तब हम लोग काफी ज्यादा मशीन्स लेके जाने वाले हैं। अब धीरे धीरे हम लोग जो है ना अपना रेंच में काफी ज्यादा इन्वेस्ट कर रहे हैं। सबसे पहले तो इसको बंद करना तो भूल ही गया।
Let's go. अभी हम लोग फटाफट से जनरल स्टोर निकलते हैं। अभी तो मैक्सिमम टाइम तो है ना हमारा रिसोर्सेज वगैरह कलेक्ट करने में ही जा रहा है। देखते हैं अभी रिक्वायरमेंट किस चीज की है। अगर चीज वगैरह की होगी एंड चीज एंड सॉसेस की, वो तो हमारे पास ऑलरेडी पड़े हुए हैं। So, अभी जो है ना गाइस यहाँ पे बीफ सॉसेस चाहिए, वो मेरे पास है। चीज ब्लू मोल्ड, ये मेरे को समझ में नहीं आ रहा है। एंड कर्ड, कर्ड भी किस तरीके से बनता है आ, वो भी देखना पड़ेगा। अभी उसी के लिए जो है ना मैं यहाँ पे से निकल रहा हूँ सीधा जनरल स्टोर। नॉर्मल चीज तो हम लोग बना ले रहे हैं, पर वाला चीज नहीं बना पा रहे हैं, moulded cheese. Okay guys, finally हम लोग जनरल स्टोर में पहुंच चुके हैं एंड uh, फटाफट से देखते हैं मोल्डेड चीज बनाने के लिए हमें क्या क्या चाहिए। तो okay, white mould and blue mould, ठीक है, आ, ये बाई करते हैं एंड लेट्स सी देखते हैं गाइस किस तरीके से होगा। मैं ऐसे करता हूँ ना, चार बाई करते हैं एंड चार यही बाई कर लेंगे। तो गाइस फाइनली हम लोगों ने बाई कर दिया और तो अपन को कुछ नहीं चाहिए लगभग। अब हमारे पास सारा का सारा सामान हो चुका है। बस मुझे ये समझ में नहीं आ रहा है गाइस कि हम लोग जो ग्रास है वो किस तरीके से कट करेंगे। सो लेट्स गो, अभी इनको उठाता हूँ फटाफट से अपने ट्रक में रखूंगा एंड uh, फिर हम लोग चलते हैं। भाई इसके लिए स्पेस भी होना चाहिए। सबसे पहले तो इनके लिए मेरे को स्पेस बनाना होगा। देखते हैं ये डब्बे एक दूसरे के ऊपर आ जाएंगे। ओके डब्बे तो आ जाएंगे ऊपर, उसका कोई प्रॉब्लम नहीं। अब ये जितना भी सामान है ना इनको उठा के यहाँ पे फेंकना है। लगता है मैंने ज्यादा बाई कर लिया है, मुझे भी लग रहा है ज्यादा बाई कर लिए, उठाने में दिमाग खराब हो जाएगा। अभी मैंने मैप को एक्सप्लोर भी नहीं किया बिल्कुल नहीं, तो मे बी नेक्स्ट वीडियो में जो है ना हम लोग मोल्डेड चीज नहीं, नेक्स्ट वीडियो में तो मैं बान हाउस बनाना है अपने के लिए एंड बान हाउस में लाइट वगैरह भी लगानी है क्योंकि रात को काफी ज्यादा अंधेरा होता है एंड मैं चाहता नहीं हूँ कि लाइट ना हो अपने बान हाउस में। And maybe let's see next video में हम लोग ना अपने बान हाउस में लाइट लगाएंगे। ओके सो गाइस फाइनली हम लोगों ने ये सारा का सारा चीज बनाने का सामान तो उठा लिया है। इसको करते हैं क्लोज एंड फटाफट से चलते हैं अभी हम लोग अपने रेंच में। ओके गाइस फाइनली हम लोग मशीन्स वगैरह लेके आ चुके हैं अपने सीधा रेंच में। एंड सबसे पहले तो मैं मोल्डेड चीज देखता हूँ वो किस तरीके से बनेगा। ठीक है, हम ब्लू मोल्डेड चीज उठाते हैं एंड चलते हैं सीधा अंदर। डोर ओपन करो। आई थिंक हमारे कैन में मिल्क तो हो गई। ओके यहाँ पे चीज बनाया था हमने एंड वो मैं यहाँ पे रखता हूँ।
भाई इसको यहाँ पे रखो एंड अभी एक दो और बाकी है उन्हें भी लेके आता हूँ। देख रहे हो गाइस इसमें स्पेस कुछ ज्यादा है उस नए वाले घर में अपने। ओके ये रहा मिल्क, ये रखा इसमें एंड uh, डालें ई। तो ठीक है गाइस अभी हम लोग देखते हैं। अब जो है ना गाइस हम यहाँ पे ब्लू मोल्डेड चीज बना रहे हैं अपने के लिए। Let's see, देखते हैं बनता है या नहीं बनता, कि अपना साथ स्कैम होता है। एंड रात भी काफी ज्यादा हो चुकी है एंड लगता है अब मुझे सोना होगा भाई। देखते हैं ये कौन सा चीज है, मुझे तो सिंपल वाला चीज लग रहा है भाई। पता कैसे चलेगा कौन सा मोल्डेड चीज है? तो ऐसे करते हैं अभी हम लोग सोते हैं एंड मे बी वो मॉर्निंग में पता चलेगा ये कौन सा चीज अभी बना है। ओके यार मॉर्निंग हो चुका है। सबसे पहले तो मैं वहां पे जाके चेकआउट करता हूं। अभी तो ये एक ही परसेंट हुआ और ये मशीन्स का टाइम आ चुका है। अब ये हमारी कुछ काम की नहीं है, ठीक है। इसको उठा क्यों नहीं सकता मैं? लगता है ये यहीं पे चिपकी रहेगी। सो गाइस अभी हम लोग फटाफट से एक लेके चलते क्या? ओके ये ग्राइंडर, एक ग्राइंडर तो हमारा इसी घर में काम आएगा, उसे मैं रखता हूं यहां पे इस टेबल के ऊपर, ठीक है। हर एक बार ही चला के देखें, लेट्स गो गाइस, देखते हैं हम लोग चला के। अरे भाई इसको यहां पे रखूं, मुझे लगता है कि मेरे को इस, मेरे को इसके लिए ना एक अच्छा सा एरिया बनाना होगा। नहीं पहले मेरे को चाहिए बीफ, ठीक है, वो डालता हूं मैं। अरे काम क्यों नहीं हो रहा है? ओके ये तो सोसेस मशीन है यार, अपने को ग्राइंडर लेके आना है। मैं बोल रहा हूं वो काम क्यों नहीं कर रहा है? जब तक हमारे पास ग्राइंडेड मीट नहीं होगा तब तक वो काम कहां से करेगा। चलो गाइस अब फाइनली हम लोग लेके आ चुके हैं अपनी दूसरी मशीन जो कि काफी ज्यादा यूजफुल होगी अपने के लिए। उसको मैं यहां पे प्लेस करता हूं। ओके मीट का टुकड़ा, ओके। अरे भाई ये गलत सीन हो गया, गलत सीन हो गया गाइस, ऐसा नहीं, इसको मेरे को उठाना पड़ेगा। एक इसके लिए तो एक अच्छा सा टेबल बनाना होगा, नहीं तो ये काम कैसे करेगा। सो, इसको मैं यहाँ पे प्लेस करता हूँ। एक बीफ चाहिए अपने को, ओके सो इसके अंदर डालो, ऑन कर दो। तो इस तरीके से गाइस हमारी प्रोडक्शन जो है वो काफी ज्यादा होगा। एंड uh, इसको उठाते हैं और इसमें डालते हैं। फाइनली ये अपना काम कर रहा है। हाँ मुझे तो लगता है काम तो करना चाहिए। ओके सो मेरे को यहाँ पे बीफ सॉसेस मिल चुका है यार, ये भी हम लोगों ने बना के रखे हैं काफी ज्यादा, तो ये मशीन्स काफी अच्छा है। एंड मुझे लग रहा है मेरे को पैन्स काफी ज्यादा लेके आने होंगे। ये पैन मैं यहाँ पे रख लेता हूँ। और यार आज काम के चक्कर में मैंने गाय का मिल्क भी नहीं निकाला, तो अभी मैं फटाफट से ये जो अपने पास दूसरी मशीन है ना वो भी लेके चलता हूँ अपने दूसरे घर में। अब अपना प्रोडक्शन काफी ज्यादा फास्ट होने वाला है। इस ट्रक को तो अपने यहाँ पे खड़ा करते हैं, ठीक है। भाई ये कुछ ज्यादा ही गजब का घर लग रहा है अपना। तो भाई ये डाइनिंग टेबल अपना कुछ इस तरीके से काम आएगा, ठीक है। अपने को डाइनिंग टेबल की जरूरत नहीं है, इसको यहाँ पे रखते हैं। एंड वो किधर है अपना दूसरा ग्राइंडर, आई थिंक यहाँ पे है। इसको लेके आते हैं और कहाँ पे रखेंगे, यहाँ पे ही। मुझे टेबल यहाँ पे रखना होगा, ठीक है। सो फाइनली गाइज ये अपना यहाँ पे प्लेस हो चुका है। एंड देखो अपने पास काफी अच्छा स्पेस है, आ, जिसका यूज में भी हम नेक्स्ट वीडियो से करेंगे। अभी अपने को काफी ज्यादा सामान भी चाहिए, तो पहले मैं अपने पिक्स वगैरह देख लेता हूँ का क्या सीन है। भाई पिक्स काफी ज्यादा हो चुके हैं एंड कुछ पिक्स यहाँ पे मारे भी गए हैं, चलो कोई नहीं। तो गाइस फाइनली आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। एंड uh, आज हमने काफी ज्यादा काम किया एंड हम लोगों ने गाइस ये भी बनाया हुआ है, मे बी नेक्स्ट वीडियो में मैं इसको कंप्लीट कर दूंगा। एंड जितने भी हमारे पास पिक्स है जिन्हें हमें सेल करना है वो हम सेल कर देंगे, बाकी के जितने भी पिक्स बचे हुए हैं वो हम लोग यहाँ पे न्यू ले आएंगे या फिर उधर से ट्रांसफर कर लेंगे। तो चलिए गाइज आज की वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, see you guys in next video, bye bye.